Exceptions and their handlers. आमतौर पर कई किस्म के प्रोग्रामिंग जो भी फ्रेमवर्क्स होते हैं उनके अंदर ये एक्सेप्शंस के कंस्ट्रक्ट्स एग्जिस्ट करते हैं। कोई भी आप फ्रेमवर्क देखें, कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज देखें, तो वो आपको एक्सेप्शंस को हैंडल करने के लिए कोई ना कोई फ्रेमवर्क प्रोवाइड करती है। विंडोज़ एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। विंडोज़ का काम है एक सेट ऑफ एपीआईज प्रोवाइड करना आ, अपनी एप्लीकेशंस के लिए, और विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम मुख्तलिफ़ किस्म के प्रोसेसर्स के लिए काम करती है। जो सबसे उसका पॉपुलर प्रोसेसर है जिसके लिए वो वर्क करती है दैट इज़ x86। और x86 जो है वो एक डिफरेंट सेट ऑफ एक्सेप्शंस जो है वो थ्रो करता है ड्यूरिंग एग्जीक्यूशन। अगर एक प्रोग्राम चल रहा है और उस प्रोग्राम के अंदर कोई गलत किस्म की कोड है, कोई मसला है, तो उसकी वजह से मुख्तलिफ़ किस्म की एक्सेप्शंस जो हैं थ्रो होती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर मेमोरी एक्सेस वायलेशन होती है, एक मेमोरी एरिया जिसको कि उस प्रोग्राम को एक्सेस करने का राइट नहीं है, लेकिन वो प्रोग्राम जो है उस मेमोरी एरिया को एक्सेस करने की फिर भी कोशिश करता है, तब उस केस में एक्सेप्शन आकर होगी। कोई इनवैलिड पेज फॉल्ट आ जाता है, ऐसा पेज रेफ़र होता है जो कि प्रोग्राम के अंदर एग्जिस्ट ही नहीं करता, उस केस में भी एक्सेप्शन थ्रो हो जाती है। आ, कोई इनपुट आउटपुट ऑपरेशन परफॉर्म करने की कोशिश करता है कोई प्रोग्राम जिसको कि उसको राइट नहीं है, एक्सेप्शन आ जाएगी। इस तरह कई सारे कोई ऐसी कोड एग्जीक्यूट होने की कोशिश करती है जो कि इनवैलिड है या जिसका कि उसको प्रिविलेज नहीं है, तो एक्सेप्शन आ जाएगी। इस तरह कई मुख्तलिफ सिचुएशन हैं जिसके अंदर एक एक्सेप्शन आती है, और आम तौर पे ये कोई एक्सेप्शन जो होती हैं ये किसी किस्म का फेटल एरर होता है, यानी कि वो एक्सेप्शन आने के बाद प्रोग्राम जो है वो अपनी एग्जीक्यूशन मज़ीद आगे कंटिन्यू नहीं कर सकता। तो उस प्रोग्राम को सही तरीके से हैंडल करने की ज़रूरत होती है। उस प्रोग्राम ने जो जो रिसोर्सेज अक्वायर किए हुए हैं वो उसे वापस छुड़वाने की ज़रूरत होती है। तो इस सारे प्रोसेस को हैंडल करने के लिए एक्सेप्शन हैंडलर्स यूज़ होते हैं। अगर एक प्रोग्राम की एग्जीक्यूशन के दौरान किसी किस्म की एक्सेप्शन आ जाती है तो वो प्रोग्राम जस्ट क्रैश ना कर जाए, वो प्रोग्राम जो है वो सही तरीके से टर्मिनेट हो सके, उसने जो जो रिसोर्सेज क्लेम किए हुए हैं आप उन रिसोर्सेज को सही तरीके से रिलिंक्विश करवा सकें। जो विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम जो इसके लिए फ्रेमवर्क अप्लाई रिप्लाई प्रोवाइड कर रहा है फॉर एक्सेप्शन हैंडलिंग, वो कहलाता है Windows structured exception handling framework या एस सी एच इन शॉर्ट। तो एस सी एच जो है वो आपको नंबर ऑफ़ यूटिलिटीज़ प्रोवाइड करता है, आपको नंबर ऑफ़ कंस्ट्रक्ट्स प्रोवाइड करता है जिसकी मदद से आप एक्सेप्शंस को हैंडल कर सकते हैं, और उनको अगर कोई प्रोग्राम अनएक्सपेक्टेडली किसी वजह से टर्मिनेट हो जाता है तो उसको सही तरीके से आप टर्मिनेट कर सकें, और जो जो रिसोर्सेज उसने कोई अगर टेम्परेरी फाइल्स वगैरह ओपन की हुई हैं या कोई और रिसोर्सेज एक्वायर किए हुए हैं तो उनको वो सही तरीके से रिलिंक्विश कर सकें।
तो कोई भी फ्रेमवर्क हो, कोई दूसरी अगर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, फॉर एग्जांपल अगर जावा है या सी शार्प है, तो वो भी एक्सेप्शन हैंडलिंग यूज़ कर रही हैं। आमतौर पे जितनी भी मॉडर्न प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस हैं वो सारी की सारी एक्सेप्शन हैंडलिंग यूज़ करती हैं। और अगर कोई ऐसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जो विंडोज़ के ऊपर काम कर रही है, विंडोज़ अंडरलाइंग ऑपरेटिंग सिस्टम उसका विंडोज़ है, तो वो विंडोज़ एस सी एच को ही बैक एंड पे यूज़ कर रही होगी। हो सकता है आपको कंस्ट्रक्ट्स वो कोई प्रोवाइड कर रही हो, वो बिल्कुल वैसे कंस्ट्रक्ट्स ना हो जैसे विंडोज़ के हैं, लेकिन बैकग्राउंड में वो विंडोज़ के ही कंस्ट्रक्ट्स यूज़ कर रहा होगा। तो हम यहाँ पे प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस की डिटेल में नहीं जाएंगे, हम विंडोज़ के एस सी एच फ्रेमवर्क जो वो आपको कंस्ट्रक्ट्स प्रोवाइड करता है फॉर एक्सेप्शन हैंडलिंग, हम उन कंस्ट्रक्ट्स को ही डिस्कस करेंगे। और उन कंस्ट्रक्ट्स का मकसद भी यही है कि अगर विंडोज़ के जो एस सी एच कंस्ट्रक्ट्स हैं उनका मकसद ये है कि अगर किसी किस्म का इनएडवर्टेंटली कोई एरर आ जाए तो जो रिसोर्सेज एक प्रोसेस ने क्लेम किए हुए हैं वो रिसोर्सेज उससे एक अच्छे तरीके से छुड़वाए जा सकें। जनरली ये जो एक्सेप्शन होती हैं ये एक तरह का फेटल एरर होती हैं। अगर कोई एक्सेप्शन आकर होती है तो उसके बाद प्रोग्राम जो है वो नॉर्मल तरीके से अपनी एग्जीक्यूशन कंटिन्यू नहीं कर सकता, क्योंकि एक्सेप्शन फॉर एग्जांपल अगर किसी मेमोरी वायलेशन की वजह से अकर हुई है तो मेमोरी जो है उसके अंदर जो उसने चीज़ वैल्यूज़ प्लेस करनी थी वो सही तरह से वो प्लेस नहीं कर सका होगा, वैल्यू को सही तरह से एक्सेस नहीं कर सका होगा मेमोरी को, और जो उसकी लॉजिकल एग्जीक्यूशन है वो भी सही तरीके से परफॉर्म नहीं हो सकेगी। तो उसमें कोई पॉइंट नहीं रहता कि आप ज़बरदस्ती जो है वो प्रोग्राम से एग्जीक्यूशन जो है वो कंप्लीट करवाएं। तो मोस्ट ऑफ द टाइम्स यही हम कर रहे होंगे कि अगर कोई किसी किस्म की एक्सेप्शन आकर होती है प्रोग्राम की बाकी की एग्जीक्यूशन रुक जाएगी और जो उसने रिसोर्सेज लिए हुए हैं वो उससे वापस रिलिंक्विश किए जाएंगे। वेरी रेयर केसेस के अंदर ऐसा भी पॉसिबल है कि आप प्रोग्राम से बाकी की उसकी एग्जीक्यूशन कंप्लीट कराएं, लेकिन ये ऑफ कोर्स एडवाइजेबल नहीं है क्योंकि ऑफ कोर्स प्रोग्राम इस सिचुएशन के अंदर जो उसकी एग्जीक्यूशन अनडिटरमिन्ड है, हम नहीं बता सकते कि किस किस्म का आपके पास रिज़ल्ट आए। मज़ीद जो विंडोज़ आपको ए पी आईज़ प्रोवाइड कर रही है for S C H, S C H को सपोर्ट करने के लिए सेट ऑफ ए पी आईज़ और सेट ऑफ कंस्ट्रक्ट्स जो प्रोवाइड कर रही है उनको हम आगे चल के इन डिटेल डिस्कस करेंगे।